दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने आप स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है टू इस टू फोर के रेशियो से। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक की कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो इस कंपनी ने लास्ट वन ईयर के अंदर में अपने इन्वेस्टर्स को 516% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि पिछले एक साल के हिसाब से कुछ ज्यादा ही अच्छे रिटर्न्स हैं। और इस स्टॉक का जो करंट प्राइस है सेवन हंड्रेड एंड फोर्टी एट रुपीस के ऊपर में चल रहा है। अगर आप कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो ये 514 करोड़ की है। इस स्टॉक का जो पीई रेशियो है वो 43.8 का है, जो कि थोड़ा सा ओवर वैल्यूड इस कंपनी को बना देता है। बुक वैल्यू स्टॉक की 66.5 रुपीस की है। कंपनी का जो Dividend यील्ड है वो 0% का है। अगर आप कंपनी का ROCE return on capital employed देखोगे तो ये काफी ज्यादा अच्छा है 34.2% का। एंड वहीं जो कंपनी का आरओई रिटर्न ऑन इक्विटी है वो इससे भी ज्यादा अच्छा है 41.2% का। अब आरओसीई और आरओई इतना ज्यादा हाई है जिससे एक बात तो क्लियर होती है कि कंपनी ग्रोथ पर्सपेक्टिव से काफी ज्यादा स्ट्रांग है। इस स्टॉक की जो फेस वैल्यू है वो टेन रुपीस की है और कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 1.02 का है, तो कंपनी के ऊपर में ज्यादा डेट मौजूद नहीं है, जो कि काफी अच्छी बात है। अगर हम बात करें इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की तो सिंपली हम लास्ट वन ईयर को यहाँ पे कंपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आप कंपनी की सेल्स देखेंगे तो जहाँ पे 2022 के अंदर में कंपनी की सेल्स सिर्फ 42 करोड़ की थी, वहीं 2023 में बढ़ करके 125 करोड़ पे आ चुकी है। तो लास्ट वन ईयर के अंदर में हमें कंपनी की सेल्स के अंदर एक काफी शानदार मैसिव ग्रोथ देखने को मिला है। एंड वहीं अगर आप कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो जहां पे 2022 के अंदर में 6 करोड़ का था, वहीं 2023 में बढ़ करके 26 करोड़ पे आ चुका है। तो सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट दोनों ही के अंदर हमें काफी शानदार ग्रोथ यहां पे देखने को मिला है। एंड अगर आप कंपनी का नेट प्रॉफिट चेक करेंगे तो जहां पे 2022 के अंदर में सिर्फ 1 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वहीं 2023 में बढ़ करके 12 करोड़ पे आ चुका है। तो लगभग एक साल के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट यहाँ पे 12 गुना हो चुका है एंड मैसिव ग्रोथ कंपनी यहाँ पे दिखा रही है। नो डाउट कंपनी के फाइनेंशियल्स काफी ज्यादा स्ट्रांग है, स्पेशली अगर आप लास्ट वन ईयर को कंपेयर करोगे। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो मार्च 2023 वाले क्वार्टर का लास्ट डेटा है हमारे पास में, जिसके अकॉर्डिंगली प्रमोटर्स के पास में 52.93% का स्टेक मौजूद है और जो बाकी का 47.07% का स्टेक है वो पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में मौजूद है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हमें इतने कुछ खास देखने को नहीं मिलते हैं बिकॉज यहाँ पे foreign institutions and domestic institutions की कोई भी एग्जिस्टेंस नहीं है और साथ ही साथ में प्रमोटर्स का भी स्टेक काफी ज्यादा कम है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है RMC switch gears limited and company का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 540358। वहीं अगर हम कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो stocks हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ बोनस मिलेगा, मतलब टोटल में आपके जो दो stocks हैं वो तीन stocks में कन्वर्ट हो जाएंगे।
आप इसको टू इस टू फोर का बोनस भी कह सकते हो। बेसिकली हर दो stocks के ऊपर में आपको एक स्टॉक का बोनस मिलने वाला है। और कंपनी ने स्टॉक बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट भी फिक्स कर दी है, जो कि थर्टीन ऑफ October की रहने वाली है। तो अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके बोनस का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि थर्टीन ऑफ October से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because FinoMedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.